हेलो दोस्तों, नमस्कार। RAMKRISHNA Forging Ltd ये कंपनी आपको आने वाले समय में यहाँ से भी डबल होते हुए नजर आएगा। आठ सौ अट्ठासी रुपया में ट्रेड कर रहा है, अभी भी अपने 52 वीक हाई के दोस्तों नीचे ही कंपनी मिल रहा है। कंपनी में MAJOR Development होते हुए दिख रहा है। एक एक करके मैं दोस्तों हर पॉइंट को आपको दिखाऊंगा। एक LATEST NEWS सामने आ रहा है, आज का न्यूज है देखिए फरवरी 15 2022, RKFL newly commissioned worm forging plant successfully starts dispatching of products to Indians leading axle manufacturer. आप क्या समझे दोस्तों, RAMKRISHNA Forging Ltd का जो न्यूली कमीशन फॉर्जिंग प्लांट है वहां से जो है प्रोडक्ट निकलना चालू हो गया है, डिस्पैच हो गया है। ये देखिए आज का न्यूज है फरवरी 15 2022, Kolkata. Ramkrishna Forging Ltd, one of the leading supplier of rolled, forged and machine products, has successfully started dispatch of worm forging process parts to Indian leading axle manufacturer, जो कि कैपेक्स कहाँ कब हुआ था, 2021 में ये होते हुए आपको नजर आया था। कंपनी के लिहाज से एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट आ गया है। नेक्स्ट बात करेंगे दूसरा पॉइंट के ऊपर, जो कि दोस्तों ऑर्डर है कंपनी को मिला है। देखिए wins export order worth Indian rupees 11.2 million, ग्यारह सॉरी 112 मिलियन, जो कि 11 crore per annum for precision forging plant from a reputed truck brand in Asia. देखिए ये न्यूज कब का है, फरवरी का है। ये दोनों देखो दोस्तों जबरदस्त डेवलपमेंट कंपनी का जो इस महीने में आते हुए आपको दिखेगा। नेक्स्ट बात करूंगा दोस्तों कंपनी के कुछ की हाइलाइट्स के ऊपर, तो सीधे हम चलेंगे कंपनी का प्रेजेंटेशन के ऊपर। पहला मैं दिखाता हूं कंपनी का जो मैनेजमेंट भी कंट्री है, कमेंट्री है, द क्वार्टर आल्सो मार्क्ड, यहां पर देख पा रहे हैं आप इसको, ये वाला पोर्शन को देखिए। The quarter also marked our entry into the electric vehicle space with the signing an MOU with E-Propelled USA to jointly develop e-Axle product. देखिए कुल मिला के अगर बताएं तो कंपनी देखिए इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में भी घुसते हुए नजर आ रहा है और ये कंपनी जो है तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का कुछ ना कुछ ये पार्ट्स बनाते हुए आपको नजर आ रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे और कुछ पॉइंट के ऊपर। देखिए कंपनी का जो है रिसिप्ट कॉन्ट्रैक्ट्स, पहला नंबर है कॉन्ट्रैक्ट्स कितना मिला है 22,000 लाख, that means दोस्तों 220 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट मिला है from 6 contract during the quarter, जो कि 6 कॉन्ट्रैक्ट इस क्वार्टर में मिला है। From various geographies and business verticals we had we had new business acquisition in front axle beam. देखिए इसमें देखिए एक्सेल बीम में भी ये एक्विजिशन करते हुए नजर आ रहा है। कितना है 220 करोड़ का 6 कॉन्ट्रैक्ट्स कंपनी को मिलते हुए नजर आ रहा है। नेक्स्ट बात करूंगा signed an MOU with E Propelled USA, जो कि एमओयू ई प्रोपेल्ड यूएसए के साथ साइन किया है। Manufacture they are Pattern dynamic torque switching, देखिए टीएम ईडीटीएस मोटर टेक्नोलॉजी, इस टेक्नोलॉजी में ये जो है ये जो है कंपनी जो है मैन्युफैक्चर करेगा। This technology will provide the light electric vehicle manufacturers in India with an innovative energy saving solution for the high growth e mobility market. कुल मिला के मोटा मोटी अगर देखेंगे दोस्तों, ये जो है e mobility market, e mobility segment में भी कंपनी जो है देखिए एमओयू साइन करते हुए नजर आ रहा है। नेक्स्ट है स्टॉक स्प्लिट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो मैनेजमेंट की ओर से अप्रूवल भी मिल गया है, जिसका फेस वैल्यू 10 है, वो अब फेस वैल्यू 2 में आपको कन्वर्ट होते हुए नजर आएगा। कंपनी को कुछ देखिए overall supplier excellence for Eicher engineering components award भी मिल चुका है। कंपनी देखेंगे दोस्तों, कंपनी बहुत ही शानदार है, जबरदस्त काम कर रहा है। 0.50 ये देखिए आप 50 पैसे का भी डिविडेंड भी कंपनी यहाँ पर दोस्तों अनाउंसमेंट करते हुए नजर आ रहा है। इस कंपनी का अगर हम फाइनेंशियल हाईलाइट्स को देखेंगे, ये देखिए revenue from operation quarter three F बाईस में कितना आया है, जबरदस्त ग्रोथ करते हुए आपको दिखेगा, ग्रो हुआ है 60,605 लाख यहाँ पर आते हुए आपको नजर आएगा। कंपनी का बात करूं ईबिडा, ये ईबिडा भी क्वार्टर थ्री में आपको देख पा रहे हैं बढ़ते हुए दिखेगा। पीएटी में थोड़ा सा देखिए दोस्तों, क्वार्टर थ्री में कंपनी यहाँ पर गिरावट दिखा दिया है, पीएटी थोड़ा सा घट गया है, पीएटी मार्जिन भी यहाँ पर घटते हुए नजर आएगा। बट अगर मैं बात करूं 9 महीने की परफॉर्मेंस, 9 महीने की परफॉर्मेंस आप देखिए जो वाई ऑन वाई बेसिस पे आफ्टर 9 मंथ का परफॉर्मेंस अगर देखेंगे बहुत शानदार नजर आ रहा है। पीएटी देखिए माइनस में था, यहाँ पर बढ़ते हुए यहाँ पर दोस्तों आपको नजर आएगा। कंपनी शानदार है। अब देखिए कंपनी का नेक्स्ट बात करेंगे जो है price to earning ratio 19 multiple P में ट्रेड कर रहा है। 2846 करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी है। कंपनी छोटा है, रिस्क थोड़ा बहुत रहेगा दोस्तों, बट रिस्क के आगे ही जीत होता है। अगर आप इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड इन्वेस्टेड है तो बिल्कुल बने रहिए, कंपनी बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा रिटर्न भी बना के आपको देगा। तीन साल का रिटर्न प्रोफाइल 112% है। एक साल की अगर बात करूं सिर्फ 70% नजर आता है। और अभी देखिए कंपनी एक ही दायरे में घूम रहा है, कंसोलिडेशन पीरियड में चल रहा है दोस्तों। आने वाले समय में आप देखेंगे ये जो है बहुत बड़ा जंप दिखा सकता है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में चौंतीस दशमलव पाँच छः परसेंट की यहाँ पर डिलीवरी उठाया गया है। एक महीने का एवरेज डिलीवरी 42.85% निकल के आता है। कंपनी का मैं बात करूंगा शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर, ये देखिए एक नेगेटिव पॉइंट है दोस्तों, 46.04% की होल्डिंग प्रमोटर रखते हैं और एक छोटा सा होल्डिंग इनका प्लेस होते हुए दिखेगा जो कि 4.53% की है। एफआईआई क्या कर रहे हैं देखिए अपना होल्डिंग चौदह दशमलव पाँच चार परसेंट की है अभी। डीआईआई के पास भी छः दशमलव नौ और नौ परसेंट की होल्डिंग है। बाकी जो है पब्लिक होल्ड करते हैं जो कि बत्तीस दशमलव दो आठ परसेंट नजर आता है। कंपनी अच्छा है, शानदार नजर आ रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा कंपनी का मैं अगर और कुछ पॉइंट को के ऊपर लेके चलूं दोस्तों, कंपनी का मैं सीधा बैलेंस शीट को मैं दिखाना चाहूँगा आपका। कंपनी का जो है इस बैलेंस शीट के ऊपर भी चलते हैं और थोड़ा बैलेंस शीट को भी हम डिटेल में चेक कर लेते हैं। देखिए टोटल रिजर्व एंड सरप्लस आठ सौ अंठावन करोड़ का है, कर्जा थोड़ा सा है 663 करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, शॉर्ट टर्म में भी 449 करोड़ का बोरोइंग है। और कंपनी का देखिए कैश एंड कैश इक्विवेलेंट 66 करोड़ का है, टोटल एसेट दो हज़ार छह सौ उन्यासी करोड़ अभी हो गया है। बिल्कुल दोस्तों आप बिल्कुल इस कंपनी को अपने रेडार पर रखिए और इसमें हो सके तो इसको, इसको स्टडी करके जो है अपना इसमें इन्वेस्टमेंट करके भी चल सकते हैं। बाकी कंप्लीट डिसीजन तो आपके खुद का ही रहने वाला है। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर देंगे। जय हिंद।